खाद्य तेल की कीमतों में एक बार फिर से निचले स्तरों पर खरीदारी देखने को मिली है। दरअसल सीबीओटी सोयाबीन में जोरदार तेजी आ गई है। यूएसडीए ने अमेरिका में सोयाबीन उत्पादन के अनुमान को घटा दिया है और अमेरिका में सोयाबीन उत्पादन का अनुमान घटाए जाने से सीबीओटी सोयाबीन वायदा में जोरदार उछाल आया है। दरअसल यूएसडीए की मासिक रिपोर्ट में कहा गया है कि पश्चिमी क्षेत्रों में अगस्त के दौरान गर्म और शुष्क मौसम के कारण अमेरिका में मक्के और सोयाबीन की सप्लाई कई साल के निचले स्तर तक गिर जाएगी, क्योंकि इससे दोनों फसलों के उत्पादन पर असर पड़ेगा। वहीं अमेरिका में सोयाबीन का उत्पादन चार दशमलव तीन सात आठ अरब बुशल रहने का अनुमान लगाया है, जो कि बाजार विश्लेषकों ने चार दशमलव चार नौ छह अरब बुशल का लगाया था और ये अनुमान उससे कम है। वहीं अगस्त में यूएसडीए ने फसल का अनुमान चार दशमलव पाँच तीन एक अरब बुशल लगाया था, अब इसको घटाकर चार दशमलव तीन सात आठ कर दिया गया है। उत्पादन अनुमान में कटौती के कारण वर्ष 2022-23 में अमेरिका में सोयाबीन का अंतिम स्टॉक 200 मिलियन बुशल रहने का अनुमान है, जो सात साल का निचला स्तर है। इसके चलते घरेलू बाजारों में भी खाद्य तेल की कीमतों में जोरदार तेजी देखने को मिली है और इंदौर मंडी में भी सोयाबीन तेल के भाव में पंद्रह रुपए का उछाल दर्ज किया गया, जबकि पाम तेल नौ रुपए की तेजी के साथ कारोबार करता दिखाई दिया। तो वहीं मूंगफली तेल में तीस रुपए की तेजी दर्ज की गई। Bureau report, market times TV.